जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो आज चर्चा की जा, किया जाएगा आपका incometax का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम क्या है आपका income under the head of a salary. तो जब आप इस चैप्टर की बात करते हैं तो इस चैप्टर का मतलब क्या होता है कि भाई जैसे मैंने आपसे कहा था कि एक पर्सन और उस पर्सन की जब आप इनकम की बात करते हो तो उस पर्सन की जो इनकम होती है बेटा वो आपकी पांच भागों में बटी होती है। एक आपका सैलरी होती है, दूसरा आपका क्या होता है बिजनेस या बिजनेस या प्रोफेशन होता है, बिजनेस प्रोफेशन के साथ साथ आपका क्या होता है हाउस प्रॉपर्टी होता है, फिर कैपिटल गेन होता है और फिर आपका क्या होता है अदर सोर्स होता है। बताया था, बता रखा है। तो अब आप उन पांचों इनकम में से अब आप अपने पहले इनकम को क्या करने जा रहे हो, पढ़ने जा रहे हो, जिसका नाम क्या है आपका income under the head of a salary. तो देखो income under the head of a salary, इसको हम क्या करें, स्टार्ट करें। उससे पहले आप ज़रा हेडिंग डालिए सोर्स ऑफ इनकम, ठीक है, हेडिंग सभी लोग डालेंगे सोर्स ऑफ इनकम, ठीक है। हाँ, आप क्या लिखेंगे, सोर्स ऑफ इनकम। जब आप सोर्स ऑफ इनकम की बात करते हैं तो पांचों हेड मैंने आपको बता रखा है, जिसमें सबसे पहला हेड क्या है आपका सैलरी, ठीक है। दूसरा क्या है आपका हाउस प्रॉपर्टी, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर ये बार बार आप लिखा रहे हो, क्यों लिखा रहे हो? मैं कहूँगा बस एक मिनट के लिए रुको, क्योंकि आपको मैं इस बार सेक्शन के साथ लिखा रहा हूँ। किसके साथ लिखा रहा हूँ बेटा? सेक्शन के साथ। तो पहला क्या हो गया आपको सैलरी, दूसरा क्या हो गया हाउस प्रॉपर्टी, तीसरा हो गया आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन, तीसरा क्या हो गया आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन। देन उसके बाद अगला है आपका कैपिटल गेन, क्या है आपका कैपिटल गेन, और फिर अगला क्या है आपका अदर सोर्स, ठीक है। तो अब हम इसके सेक्शन की चर्चा करते हैं। जब आप सैलरी की बात करते हो तो सैलरी में आपको जो सेक्शन पढ़ना है वो आपको पढ़ना है सेक्शन, देखिए मेरे साथ, सेक्शन सिक्सटीन नहीं सेक्शन फिफ्टीन कॉमा सिक्सटीन एंड सेवनटीन, यानी पंद्रह सोलह सत्रह, ये तीन सेक्शन हैं जो कि आपको कहाँ पढ़ना है, सैलरी में पढ़ना है, ठीक है। और जब आप हाउस प्रॉपर्टी में पढ़ेंगे तो हाउस प्रॉपर्टी के जो सेक्शन है वो आपके, लिखिए ज़रा मेरे साथ, सेक्शन 22 टू 27, ठीक है, 22 टू 27 यानी 22, 23, 24, 25, 26 और फिर क्या है लास्ट आपका 27, ठीक है। उसके बाद अगर हम बिजनेस प्रोफेशन की बात करेंगे, बिजनेस प्रोफेशन का जो सेक्शन है वो है आपका सेक्शन 28 से लेकर 44 तक, 28 से लेकर कहाँ तक, 44 तक, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम कैपिटल गेन की बात करेंगे तो कैपिटल गेन का जो आपका सेक्शन है वो है आपका सेक्शन 45 से लेकर सेक्शन 55 तक, ठीक है, हाँ 55। और अदर सोर्स की बात करेंगे तो अदर सोर्स का मतलब क्या होता है, अन्य आय। और इसके जो सेक्शन की अगर हम बात करेंगे तो वो है आपका सेक्शन 56 से लेकर सेक्शन 59 तक। तो यहाँ पर समझने वाली बात ये है कि आपको कितने कितने सेक्शन पढ़ने हैं। देखो तीन सेक्शन तो आपको यहाँ पे पढ़ना है, 15, 16, 17। हाउस प्रॉपर्टी में कितना पढ़ना है, 22, 23, 24, 25, 26 और 27। यानी यहाँ पे आपको कितने सेक्शन पढ़ने हैं, 6 सेक्शन। यहाँ पे फिर कितने पढ़ने हैं, 22 2 30, 30 हो गया, 30 10 40 हो गया, मतलब 12 और 12 4, 12 4 16, यानी यहाँ पे आपके कितने सेक्शन पढ़ने हैं, 16 सेक्शन पढ़ने हैं। यहाँ पे आपको कितने पढ़ने हैं, 45 से लेकर 55, यानी कितना हो गया 10। और यहाँ पे आपको कितने पढ़ने हैं, 3 पढ़ने हैं। क्लियर हो गया बेटा? तो अगर आप ध्यान से देखो तो 15, 16, 17, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 से लेकर बया-, 44, फिर 45 से 55, 55 से, अ, 56 से आपका 59। अब आप कहोगे कि सर एक बात बताओ, 18, 19, 20, 21 ये तो रह गया, ये तो सेक्शन रह ही गए, इसके बारे में तो आपने चर्चा ही नहीं की और ना ही आपने 1 से लेकर 14 के बारे में चर्चा किया। हाँ सर, ये आपने नहीं किया। तो बेटा इसकी भी चर्चा हम करेंगे, आप निश्चिंत रहिए, परेशान बिल्कुल ना होइए, ठीक है। तो फिलहाल इतना सेक्शन आपने लिख लिया। चलिए, तो ये हो गए आपके सोर्स ऑफ इनकम के सारे के सारे सेक्शन। तो फिलहाल आज हम लोग, अब हम लोग कौन सा चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, सेक्शन 15, सेक्शन 16 और सेक्शन 17, यानी income under the head of the salary. तो जब भी, भी आप सैलरी की बात करते हो तो सैलरी का मतलब क्या होता है? देखो, सैलरी का मतलब ये होता है कि जहाँ पर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन एग्जिस्ट करे। ध्यान से सुनिएगा, क्या शब्द बोला मैंने, जहाँ पर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन क्या करे बेटा, एग्जिस्ट करे, ठीक है, रिलेशन एग्जिस्ट करे। और एम्प्लॉय किसके लिए काम करेगा, एम्प्लॉयर के लिए काम करेगा। एम्प्लॉय किसके लिए काम करेगा, एम्प्लॉय के लिए काम करेगा। सॉरी, एम्प्लॉय किसके लिए काम करेगा, एम्प्लॉयर के लिए काम करेगा। और एम्प्लॉयर बदले में एम्प्लॉय को क्या पे करे, कंपनसेशन। क्या पे करे, कंपनसेशन या मॉनेटरी कंपनसेशन आप कह सकते हो। तो उसी मॉनेटरी कंपनसेशन को हम लोग नाम क्या देते हैं, आपका सैलरी का नाम देते हैं। तो अगर किसी ने पूछा कि सैलरी क्या होती है, तो आप सीधा एक शब्द में कहना कि जो हमें हमारे एम्प्लॉयर से रिसीव हो वो क्या हो गई, हमारी सैलरी हो गई। वो हमारी क्या हो गई, सैलरी हो गई। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। स्टार दे के लिख लीजिएगा, स्टार दे के लिख लीजिएगा, जो एम्प्लॉयर से प्राप्त होता है। देखो एम्प्लॉयर को हिंदी में कहते हैं नियोक्ता, ठीक है। जो बच्चे हिंदी मीडियम वाले हैं वो लिख लेंगे, वो लोग, अ, हिंदी में लिख लीजिए, लिख लेंगे कि नियोक्ता के द्वारा, नियोक्ता के द्वारा प्राप्त धनराशि को वेतन कहा जाता है, ठीक है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। नियोक्ता के द्वारा प्राप्त धनराशि को क्या कहा जाता है, वेतन। तो अब देखिए इंग्लिश में क्या लिखा है, कहता है मींस द मनी रिसीव, क्या शब्द लिखा है, money receive by the person. और ये पर्सन कौन है, एम्प्लॉई है। भाई इस पर्सन को हम लोग क्या कहेंगे, एम्प्लॉई कहेंगे। और ये पैसा कहाँ से आ रहा है, ऑर्गेनाइजेशन से आ रहा है। और ये ऑर्गेनाइजेशन या तो कंपनी होगा या तो आपका क्या होगा, एम्प्लॉयर। यानी जो ऑर्गेनाइजेशन होगा वही तो आपका क्या होगा, एम्प्लॉयर होगा ना, वही आपका क्या होगा, एम्प्लॉयर होगा, ठीक है। तो, अ, money means, money receive, money receive by the person refer to the employee from an organisation refer to as employer for offering the specific service in connection with the employment. यानी जो आप एम्प्लॉयमेंट के आधार पे काम कर रहे हैं, भाई आप नौकरी करने गए हो तो नौकरी करने के लिए आपने कोई ना कोई एम्प्लॉयमेंट डीड या कोई ना कोई एग्रीमेंट साइन किया होगा कि नहीं किया होगा। तो उस एम्प्लॉयमेंट डीड के अनुसार, उस एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट के अनुसार जो आप काम कर रहे हैं और जो बदले में आपको कुछ मिल रहा है वो आपकी क्या कहलाएगी, सैलरी कहलाएगी। बताइए बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? चलें आगे। तो अब अगला पॉइंट हमें देखना है, ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया बेटा जी। अब अगला पॉइंट हमें देखना है और अगला पॉइंट क्या है, important rule regarding the salary. Heading डाल दीजिएगा सभी लोग, important rule regarding the salary, heading डालिए।
दरवाजा बंद कर दो। अरे तो एक बंद होगा ना। ठीक, चलिए सबसे पहला देखेंगे, रूल देखेंगे। पहला पॉइंट देखिए, पहला पॉइंट है आपका रिलेशन बिटवीन, पहला पॉइंट लिखिए, पहला रूल क्या है, relationship between, relationship between, hmm, relationship between employer and employee. बताइए ये क्या पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ये पॉइंट अभी कुछ देर पहले ही आपको मैंने बताया कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में क्या होना चाहिए भैया, रिलेशन होना चाहिए। जैसे अगर हम हाउस प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो हाउस प्रॉपर्टी में आपका मालिक और किराएदार का संबंध होता है, है ना। अगर हम बिजनेस की बात करते हैं तो वहाँ पे क्रेता और विक्रेता का संबंध होता है, सही है। तो ठीक उसी प्रकार जब आप सैलरी की बात करते हो तो सैलरी में किसका संबंध होगा, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का। बात समझ में आ गई बेटा, पहला पॉइंट समझ में आ गया। चलिए आइए दूसरा पॉइंट लिखते हैं। दूसरा रूल देखिए क्या है, सैलरी, दूसरा पॉइंट लिखिए, salary receive, salary received from more than, from more than one employer, more than one employer. इस पॉइंट को जरा ध्यान से देखना। कोई क्वेश्चन कहता है, पॉइंट कहता है कि salary receive from more than one employer. क्या ये लाइन सही लग रही है या आपको गलत लग रही है? अब आप कहोगे सर एग्जाम्पल से दो तो समझ में आए। जैसे मान लीजिए ये दो एम्प्लॉयर हैं, ठीक है, एक एबीसी कंपनी है और दूसरी आपकी एक्स वाई जेड कंपनी है। एक बंदा जिसका नाम है मिस्टर राम, ठीक है, तो दो घंटा वो एबीसी के यहाँ काम करता है और दो घंटा वो कहाँ काम करता है, एक्स वाई जेड के यहाँ काम करता है। क्या पॉसिबल है कि नहीं है? पॉसिबल है, काहे नहीं सर, पार्ट टाइम जॉब करते हैं, यहाँ से भी काम कर रहे हैं, वहाँ से भी काम कर रहे हैं, तो आपको यहाँ से भी तो सैलरी मिलेगी है? और यहाँ से भी तो क्या मिलेगा, सैलरी ही तो मिलेगा। तो कहने का सीधा मतलब ये है कि सैलरी आपको मोर देन वन एम्प्लॉयर से भी क्या हो सकती है, रिसीव हो सकती है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? हाँ, आप कहीं और पे भी काम कर सकते हैं, चार पाँच दस जैसी आपकी सुविधा, जैसी आपकी एबिलिटी, वहाँ तक आप अपना काम क्या करिए, करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। जहाँ जहाँ काम करेंगे वहाँ वहाँ आपकी क्या रिसीव होगी, सैलरी रिसीव होगी। तो ये कॉन्सेप्ट, ये पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? Salary receive from more than one employer, ऐसा पॉसिबल है। क्लियर हो गया बेटा? चलिए अब हम तीसरा पॉइंट देखते हैं कि सर तीसरा पॉइंट हमारा क्या है। लिखिए, salary receive, salary received from present O R और फॉर्मर एम्प्लॉयर। फॉर्मर एम्प्लॉयर, देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं। कहता है कि salary receive from the present and former. Present का मतलब क्या है कि आप जहाँ पे काम कर रहे हैं, और फॉर्मर का मतलब क्या है, जहाँ पे आप काम कर चुके हैं। हो सकता है कि नहीं हो सकता? भाई आपने क्या किया कि एक्स वाई जेड में, मान लीजिए एक्स वाई जेड में आपने दो महीना पहले नौकरी छोड़ी थी, ठीक है, अभी वहाँ से पूरा पैसा नहीं मिला है आपको। आपने ए बी सी ज्वाइन किया तो ए बी सी में आपको, आप प्रेजेंट टाइम में किसके एम्प्लॉई हैं, ए बी सी के हैं, तो ए बी सी से आपको पैसा मिल रहा है। दो महीने के बाद एक्स वाई जेड से भी आपको पैसा आपका क्या हो गया, मिल गया। तो क्या ये पॉसिबल है कि नहीं है? Salary receive from the present और फॉर्मर एम्प्लॉयर। ठीक है, अब जैसे मैं आपको बताऊं, जो हमारे आर्मी के जवान होते हैं, ठीक है, तो जब वो रिटायर होते हैं पंद्रह साल सोलह साल की अपनी नौकरी के बाद, तो क्या करते हैं, नौकरी रिटायर होने के बाद क्या रिसीव करते हैं, पेंशन रिसीव करते हैं। और पेंशन रिसीव करने के साथ साथ ये भी तो हो सकता है कि वो कहीं पे जाके जॉब भी कर लें, किसी बैंक में जाके जॉब कर लें, किसी स्कूल में जाके जॉब कर लें, कहीं अन्य जगह पे जाके जॉब कर लें। तो सेना में जो सेना से जो पैसा आएगा, जो आर्मी से उन्हें पैसा आएगा, तो वो क्या हो जाएंगे, आपके फॉर्मर एम्प्लॉयर हो जाएंगे। और जहाँ पे वास्तविक में अभी जहाँ पे काम कर रहे हैं वो आपके क्या हो जाएंगे, प्रेजेंट एम्प्लॉयर हो जाएंगे। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया पॉइंट? ठीक है बेटा, आइए अगला पॉइंट देखते हैं। अब हमारा अगला पॉइंट क्या है, tax free salary. Tax free salary, देखिए ये टैक्स फ्री सैलरी क्या होती है। देखिए टैक्स फ्री सैलरी का मतलब ये होता है कि इस सैलरी में, इस सैलरी से आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। इस सैलरी अमाउंट में जैसे मान लीजिए कि आपको दस लाख रुपया मिला, कितना मिला, दस लाख मिला, तो एम्प्लॉय को कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। No need to pay tax, no need to pay tax. अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए because employer, because employer is responsible, employer is responsible, responsible to pay tax amount और और ऑलरेडी पेड, ये भी लिख सकते हैं आप, ऑलरेडी पेड। ध्यान से सुनिएगा, दो शब्द क्या लिखा है, कहता है इसमें कि जैसे मान लीजिए टैक्स फ्री सैलरी की जब हम बात करते हैं तो टैक्स फ्री सैलरी का मतलब कि आपको टैक्स काट कर ही मिला है। तो अगर आपको टैक्स काट कर मिला है, जिसे आप कहते हो टीडीएस, क्या कहते हो बेटा, टीडीएस, तो अगर आपके इनकम पे पहले से ही टैक्स कट चुका है तो दोबारा आपको टैक्स देने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो टैक्स फ्री सैलरी में who is responsible to pay the tax, कौन वो कौन होता है जो टैक्स को देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है? आंसर क्या है आपका, एम्प्लॉयर। एम्प्लॉय की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो आपको क्या देगा, टैक्स देगा, तभी तो हम इसे टैक्स फ्री सैलरी कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई बाबू। चलिए अगला रूल देखते हैं। अगला रूल क्या कहता है आपका, लिखेंगे salary and pension, salary and pension receive from foreign government, ठीक है। अच्छा एक चीज़ देखिए, बहुत से बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर सैलरी और पेंशन में क्या डिफरेंस है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर सैलरी और पेंशन में क्या डिफरेंस है। तो ध्यान से सुनिएगा, सैलरी आपका प्रेजेंट वर्किंग कंडीशन बताता है। सैलरी आपका क्या बताता है? प्रेजेंट वर्किंग कंडीशन, यानी जो आप प्रेजेंट टाइम में काम कर रहे हैं उसके बदले जो आपको मिल रहा है वो आपकी सैलरी कहलाती है। और पेंशन क्या होता है कि सर अब आप जॉब नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये आपका क्या कहता है, ड्यू, आप यहाँ पे लिख सकते हैं during, during period of service, during period of service, यानी जो आप नौकरी के टाइम पे आप अपना जो पैसा रिसीव करते हैं वो सैलरी कहलाती है। और पेंशन क्या कब होता है? After retire of service, after retire of service. बात समझ में आ गई बेटा? The difference of the salary and the difference of the pension. अब यहाँ पे देखेंगे क्या होता है कि कभी-कभी हम गवर्नमेंट, अ, किसी फॉरेनर गवर्नमेंट में जाके काम कर रहे हैं, किसी दूसरे देश में जाके काम करते हैं। होता है कि नहीं होता? हम लोग इंडियन हैं, कहीं पे भी जाके काम कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम अमेरिका में गए, वहाँ के, अ, क्या कहते हैं, किसी भी नौकरी में हमने जाके वहाँ की गवर्नमेंट जॉब को किया। अब जॉब करने के बाद जब हमारी रिटायरमेंट हो गई, हम कहाँ लौट आए? अपने इंडिया में लौट आए, ठीक है। तो अब फॉरेनर गवर्नमेंट हमको पैसा देगी कि नहीं देगी? ऑब्वियसली सर हमको पैसा क्या करेगी? देगी। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि जो फॉरेनर गवर्नमेंट हमको पैसा देगी, क्या वो हमारे लिए टैक्स फ्री है या टैक्स, अ, टैक्सेबल है, यानी टैक्स फ्री है या फिर क्या है हमारे लिए टैक्सेबल है। तो इसके लिए हमें टर्म्स को समझना पड़ेगा कि जैसे बहुत से ऐसी कंट्री होती हैं जो पहले से ही अपने टैक्स को क्या कर देती हैं, कट कर देती हैं। जैसे अगर हम यूट्यूब की बात करें तो यूट्यूब क्या करता है, पहले से ही टैक्स वैक्स काट कर हमको पैसा देता है, हमको टैक्स का पैसा नहीं जमा करना पड़ता, वो काट वाट के दे देता है। तो अगर उसने काट के दे दिया, इसका मतलब वो हमारे लिए सैलरी क्या हो गई, वो हमारे लिए पैसा क्या हो जाएगा, टैक्स फ्री हो जाएगा। और इन केस अगर उसने टैक्स नहीं काटा है तो फिर हमें सरकार को क्या करना पड़ेगा, टैक्स को जमा करना पड़ेगा। बात क्लियर हो गई बेटा, समझ में आ गया? तो अगर फॉरेनर गवर्नमेंट ने पैसा काटा है टैक्स का तो हमें टैक्स नहीं देना है, और अगर नहीं काटा है तो फिर हमें टैक्स का क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। बात समझ में आ गया? चलो फिर अगला पॉइंट देखते हैं। अब अगला पॉइंट हमारा क्या है देखेंगे ज़रा।
Deduction made by employer, deduction made by employer, ये देखिए अब ये क्या है सर, कहता है डिडक्शन मेड बाय एम्प्लॉयर, यानी एम्प्लॉयर ने पहले से ही हमारी सैलरी में से पैसा क्या कर लिया, टैक्स का कट कर लिया। तो अगर उसने हमारे सैलरी में से टैक्स का पैसा कट कर लिया, यानी हमारे बिहाफ पर वो गवर्नमेंट को टैक्स डिपॉजिट करेगा कि नहीं करेगा? ऑब्वियसली सर टैक्स को क्या करेगा, डिपॉजिट करेगा। तो अगर वो हमारे बिहाफ पर टैक्स कट कर चुका है तो उसको जमा करना पड़ेगा, लेकिन हमें रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी, याद रखे रहिएगा। हमें क्या फाइल करनी पड़ेगी, रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। ये रिटर्न का कॉन्सेप्ट हम आगे आपको बताएंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल से समझो, जैसे मान लीजिए कि हमारी सैलरी होती है दस लाख रुपए, हमारी सैलरी होती है कितने रुपए की, दस लाख की। इस पे जो हमारा टैक्स बना, मान लीजिए हमने एक औसतन टैक्स निकाल लिया है अस्सी हज़ार, तो हमें कितना हमारा टैक्स बना, अस्सी हज़ार का। तो एम्प्लॉयर ने साठ हज़ार रुपये का टीडीएस कट कर लिया। कितने का टीडीएस कट कर लिया, साठ हज़ार का, यानी हमारे बिहाफ पर उसने कितना टैक्स काटा, साठ हज़ार का, ठीक है। लेकिन जो हमारी टैक्स लाइबिलिटी है वो कितनी है, अस्सी हज़ार की है। तो इसका मतलब कि अभी हमें बीस हज़ार रुपया और पे करना पड़ेगा कि नहीं पे करना पड़ेगा? बीस हज़ार रुपया हमें क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। तो जो हमारी टैक्स लाइबिलिटी है, अगर उसी के आधार पर अगर एम्प्लॉयर ने टैक्स काटा है, टीडीएस काटा है, तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर कोई डिफिशियंसी आती है तो फिर जितना भी बैलेंस रहेगा हमें उसे क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। ये केस समझ में आया कि नहीं आया, बताइए। एक और केस देखिए, जैसे अस्सी हज़ार हमारी टैक्स लाइबिलिटी है, हमारी टैक्स लाइबिलिटी कितनी है आपकी, अस्सी हज़ार, ठीक है। एम्प्लॉयर ने क्या किया कि एक लाख बीस हज़ार रुपये का टीडीएस काट लिया इस बार। बताओ टैक्स ज़्यादा कटा है या कम कटा है? टैक्स ज़्यादा कटा है। कितना ज़्यादा कटा है? चालीस हज़ार कटा है सर ज़्यादा। तो अगर चालीस हज़ार टैक्स ज़्यादा कटा है तो क्या करें सर? इसका दो विकल्प है। एक विकल्प कि आपको रिटर्न तो फाइल करनी ही करनी है और आपको incometax रिफंड की डिमांड करनी है। किसकी डिमांड करनी है बेटा? Incometax रिफंड की आपको क्या करनी है, डिमांड करनी है। क्लियर हो गया? रिफंड की डिमांड आप तभी कर पाएंगे जब आप क्या फाइल करेंगे, रिटर्न फाइल करेंगे। क्या फाइल करेंगे आप? रिटर्न फाइल, फाइल करेंगे, आईटीआर फाइल करेंगे, incometax रिटर्न जिसे कहते हैं हम। क्या फाइल करेंगे? आईटीआर, मतलब इनकम Tax return. इसको लिख लीजिएगा कहीं पे, ये क्वेश्चन लिख लीजिएगा, ठीक है। बात समझ में आ गई आप लोगों को। तो अगर सर मान लो हमने फाइल नहीं किया तो, हम भूल गए तो, तो आपको तीन साल का मौका देती है सरकार। कितने साल का? तीन साल का। इस साल नहीं किए कोई बात नहीं, अगले बार कर लेना, या अगली बार तुम रिटर्न फाइल कर ले, रिफंड की डिमांड कर लेना, या फिर क्या करना, एडजस्ट करा देना। ये भी तो हो सकता है भाई, अगली बार भी तो हो सकता है हमारा टैक्स अस्सी हज़ार या नब्बे हज़ार आ जाए। मान लो नब्बे हज़ार आ गया, तो नब्बे हज़ार में से कितना एक्सेस हुआ था पिछली बार? चालीस हज़ार ना, तो चालीस हज़ार क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और बाकी बैलेंस हमें पे करना पड़ेगा। तो या तो एडजस्ट करा लो या तो फिर क्या करा लो, रिफंड करा लो। बात समझ में आ गई बेटा? बात समझ में आ गई आप लोगों को? ठीक है, नोट डाउन करिए इसे ज़रा। हो गया नोट? चलिए चलिए आगे देखेंगे बेटा। तो इतनी बातें समझ में आ गई आप लोगों को। अब देखिए अगला एक और कॉन्सेप्ट देखिए ज़रा हमारा। अगला पॉइंट क्या है आपका, salary and wages both are taxable. Salary and wages both are taxable. अब आप कहोगे सर दिहाड़ी, दिहाड़ी भी टैक्सेबल होती है क्या? बेटा अगर आपकी स्लैब रेट से ज़्यादा हो गया ना, फिर आपको टैक्स देना पड़ेगा। स्लैब रेट याद है ना, बता रखा है स्लैब रेट, ठीक है। तो एज के हिसाब से या चाहे आप अपना न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से आप अपना स्लैब रेट फाइंड आउट करिए, और अगर आपका वेजेस या सैलरी उसके आ, आगे जाता है तो आपको टैक्स क्या करना पड़ेगा बेटा, देना पड़ेगा। यानी salary and wages both are the taxable. Clear हो गया ये पॉइंट? चलो आगे देखते हैं। हम्म, लिखिए ज़रा, salary retained by order to court, retained by order to court.
सर ये क्या है? देखिए क्या होता है कि कभी-कभी मान लीजिए एम्प्लॉयर के, एम्प्लॉय के ऊपर कोई करप्शन का केस चल गया, एम्प्लॉयर के एम्प्लॉय के ऊपर कोई क्या चल रहा है, करप्शन का केस चल रहा है। तो अगर कोई केस चल रहा है और वो कहाँ चला गया, न्यायालय में चला गया, कोर्ट में चला गया, तो कोर्ट के पास ये राइट है कि वो आपकी सैलरी को क्या कर सकता है, रोक सकता है। आपकी सैलरी को क्या कर सकता है, रोक सकता है। और तो अगर उसने आपकी सैलरी को रोका, क्या लग, क्या सर एक बात बताओ, अगर कोर्ट ने हमारी सैलरी को रोका है तो क्या हमें टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। उस केस में भी आपको टैक्स क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। बस शर्त यह है कि जब आपको पैसा क्या होगा, रिसीव होगा, तब आपको टैक्स क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। मान लीजिए सिर्फ एक महीने की सैलरी रुकी है तो कोई बात नहीं, टैक्स कैलकुलेशन में एक महीने की सैलरी क्या कर दीजिएगा, जोड़ दीजिएगा। लेकिन अगर ये सोचो कि सर बारह की बारह महीने की सैलरी रुकी पड़ी है, अरे तो जब पैसा ही नहीं मिला तो टैक्स कहाँ से दूंगा? ये भी तो हो सकता है जब पैसा मिलेगा तब ना टैक्स दूंगा। पॉइंट क्लियर हो गया। यानी सैलरी रिटेन बाय कोर्ट अगर कोई कंडीशन है तो अगर एक दो महीना तीन महीने की बात है तो जोड़ दीजिएगा, और अगर पूरा बारह का बारह महीने की बात है तो फिर आप क्या करिएगा, जब मिलेगा तब आप सैलरी अपना क्या करिएगा, टैक्स उस पर दीजिएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। एक लास्ट पॉइंट देखिएगा, सैलरी बाय ग्रेड। ये थोड़ा इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी हम कराएंगे। Salary, salary by grade. Sir ये सैलरी बाय ग्रेड क्या होता है? देखो क्या होता है कि कभी-कभी जो आपके इंक्रीमेंट की हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं बेटा, इंक्रीमेंट की बात करते हैं, उसी इंक्रीमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेड कहते हैं। कैसे, इसके लिए हम आपको एक क्वेश्चन कराते हैं, तब ज़्यादा आपको समझ में आएगा। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन है आपके सामने, ये रहा क्वेश्चन को समझिए जरा ध्यान से। कहता है कि एक व्यक्ति जिसका नाम क्या है, राम है, इसका जो पे स्केल है इसी को हम कहते हैं बेटा ग्रेड कहते हैं। इसी को क्या क्या कहते हैं हम, ग्रेड कहते हैं। ठीक है, आपने कब ज्वाइन किया है, एक जुलाई 2017 को ज्वाइन किया है आपने।
आपका जो असेसमेंट ईयर है वो कितना है आपका? तेईस और चौबीस। तो एक बात बताइए, आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी होगी वो टैक्स लाइबिलिटी किस साल की होगी? 2017 की होगी या तेईस चौबीस की होगी या फिर आपकी बाईस और तेईस की होगी? बताइए बेटा। सर बाईस और तेईस की होगी, क्योंकि यही हमारा फाइनेंशियल ईयर है। और मैंने आपको बताया था कि आप फाइनेंशियल ईयर में पैसा कमाते हैं, असेसमेंट ईयर में आप क्या देते हैं, टैक्स देते हैं। तो यानी आपको जो सैलरी कैलकुलेट करनी है वो कब की कैलकुलेट करनी है? बाईस और तेईस की सैलरी आपको क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा जी? चले आगे। अब देखिए, अब हम बाईस और तेईस की सैलरी निकालेंगे तो निकालेंगे कैसे? तो इसको निकालने के लिए मैं आपको जो बता रहा हूँ स्टेप वो आप फॉलो करिए। देखिए, आपकी ज्वाइनिंग कब हुई है? आपने कहा सर एक जुलाई 2017 को हम ज्वाइन हुए थे, तो उस समय आपकी सैलरी कितनी थी? सर उस समय हमारी सैलरी दस हज़ार थी। क्वेश्चन कहता है कि जैसे एक साल होगा वैसे ही आपकी सैलरी में एक हज़ार रुपये क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? एक हज़ार जुड़ जाएगा। यानी एक जुलाई 2017 से लेकर 30 जून 2018, एक साल हो गया कि नहीं हो गया? एक साल हो गया ना। आपकी जो सैलरी रहेगी वो कितनी रहेगी? दस हज़ार रहेगी, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप एक जुलाई 2018 में जाएंगे, अब एक हज़ार रुपया जुड़ जाएगा। तो इस बार आपको एक जुलाई 2018 से आपकी सैलरी कितनी हो जाएगी? ग्यारह हज़ार रुपये हो जाएगी। और कब तक होगी सर? तीस जून 2019 तक, क्योंकि हमको जाना कहाँ है, बाईस तेईस में जाना है ना। तो बाईस तेईस का मतलब क्या है? एक अप्रैल 2022 और इकतीस मार्च 2023। यही कहानी है ना बेटा। अच्छा, फिर अगला साल कब होगा बेटा? एक जुलाई दो हज़ार क्या उन्नीस, और इस बार आपकी सैलरी कितनी आएगी? बारह हज़ार हो जाएगी, क्योंकि एक हज़ार फिर बढ़ जाएगा। और कब तक बढ़ेगा? बीस हज़ार रुपये तक बढ़ेगा। कब तक बढ़ेगा आपका? बीस हज़ार तक। अच्छा, यहाँ पे कितनी हो जाएगी आपकी सैलरी कब तक? तीस जून दो हज़ार बीस, है ना। यही तो कहानी होगी। फिर उसके बाद अगला क्या होगा? एक जुलाई 2020, इस बार सैलरी कितनी हो जाएगी आपकी? तेरह हज़ार। और कब तक? तीस जून 2021। अभी हमें नहीं, अभी नहीं पहुंचे हैं अभी हम ना। फिर अगला क्या है बेटा? एक जुलाई 2021, इस बार कितनी सैलरी हो जाएगी? चौदह हज़ार। और कब तक? तीस जून दो हज़ार बाईस। देखो बाईस में एंटर हो गए हैं हम, हम बाईस में एंटर हो गए लेकिन तेईस में भी एंटर नहीं हुए हैं। इसका मतलब एक साल अभी हमें और क्या करना पड़ेगा, आगे जंप करना पड़ेगा। तो करो एक जुलाई दो हज़ार बाईस और इस बार सैलरी कितनी हो जाएगी आपकी? पंद्रह हज़ार। और कब तक? तीस जून दो हज़ार तेईस तक। तेईस तक ना, तेईस तक। तो एक बात बताओ, हमको तो खाली इकतीस मार्च तक जाना था, हमको तो कब तक जाना था? इकतीस मार्च तक। और हम सैलरी निकाल के बैठ गए कब तक? तीस जून तक। तो उससे हमें क्या मतलब? अब देखो समझो, एक लाइन आपने ड्रॉ किया तो आपका जो सैलरी कैलकुलेशन होगा इसी बीच का तो कैलकुलेशन होगा। जो सैलरी कैलकुलेशन होगा इन्हीं दोनों साल का तो होगा, यानी चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार, या दोनों में से कोई ना कोई तो होगा ही होगा। तो आपको उठाना कब से है? एक अप्रैल से उठाना है ना, एक अप्रैल 2022। तो आप मुझे देख कर बताओ एक अप्रैल 2022 को आपकी सैलरी कितनी थी? देखो तीस जून 2022 तक आपकी सैलरी कितनी थी? चौदह हज़ार थी। यानी अप्रैल में आपकी सैलरी कितनी होगी? चौदह हज़ार होगी कि नहीं होगी? और फिर जून में आपकी सैलरी कितनी होगी? एक जून को आपकी सैलरी कितनी होगी? अभी भी चौदह हज़ार होगी कि नहीं होगी? लेकिन जैसे ही आप जुलाई की बात कर लेंगे, अब आपकी सैलरी कितनी हो जाएगी? पंद्रह हज़ार हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? तो आपको कैलकुलेशन कितने महीने का निकालना था? बारह महीने का। अब बारह महीने में से दो महीना तो आपको चौदह हज़ार मिल रहा है, तो बाकी दस महीना कितना मिलेगा? पंद्रह हज़ार मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बताओ, कैलकुलेशन समझ में आई कि नहीं आई? समझो ध्यान से भाई। अप्रैल और जून, अप्रैल नहीं नहीं यार, अप्रैल अच्छा मई होगा यार, मैं तो भूल गया, मई वाला महीना में नहीं लिया। मई, मई में भी तो चौदह हज़ार होगा ना, और यहाँ पे जुलाई होगा, यहाँ पे जून होगा, यहाँ पे तीन महीना होगा, सॉरी कितना महीना? तीन महीना, अप्रैल मई जून, क्योंकि जुलाई से चेंज होगा ना ये, माफ़ करिएगा मैंने दो एक महीना छोड़ दिया था। कब से चेंज होगा? जुलाई से चेंज होगा, ठीक है बेटा। तो अप्रैल मई जून कितना रुपया मिलेगा आपको? चौदह हज़ार मिलेगा। और बाकी फिर जुलाई से लेकर इकतीस मार्च तक कितना मिलेगा? पंद्रह हज़ार। यानी बारह महीने में से तीन महीना आपको चौदह हज़ार मिलेगा और बाकी दस महीना आपको कितना मिलेगा? पंद्रह हज़ार मिलेगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा सर, इसका कैलकुलेशन अब कैसे करेंगे? अब करना क्या है, बारह हज़ार कितना है आपका? चौदह हज़ार ना, तो चौदह हज़ार कितना बेटा? चौदह हज़ार गुणे तीन करो, ग्रॉस सैलरी निकालो, चौदह हज़ार गुणे क्या तीन, और फिर पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार गुणे क्या दस, यहाँ पे कितना आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार, और यहाँ पे कितना आएगा बारह का एक, तो कितना हो जाएगा तीन एक चार, बयालीस हज़ार ना, लो। और यहाँ पे टोटल कितना हो जाएगा फिर आ, सात, नहीं भाई बयालीस है ना, ये बयालीस हज़ार है और ये आपका डेढ़ लाख है, one lakh ninety two thousand, one lakh कितना आपका नाइन्टी टू थाउजेंड। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया, बताइए बेटा। अरे पचास में चालीस जोड़ोगे नब्बे आ जाएगा, दो हज़ार और जोड़ोगे कितना आ जाएगा बानबे हज़ार आ जाएगा। बताइए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा? एक और क्वेश्चन करें, एक और क्वेश्चन करेंगे तब ज़्यादा और डिटेल में समझ में आएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब ये क्वेश्चन देखिए, कहता है कि आप अपॉइंट हुए हैं कब, एक जुलाई 2013 को। आपका पे स्केल क्या है दस हज़ार, और कितना बढ़ेगा ढाई सौ, कब तक बढ़ेगा ग्यारह हज़ार तक। अच्छा सर ग्यारह हज़ार के बाद क्या हो जाएगा, पाँच सौ रुपया आप बढ़ेगा, और कब तक बढ़ेगा बीस हज़ार तक बढ़ेगा। कब तक बढ़ेगा आपका बीस हज़ार तक बढ़ेगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, कब तक बढ़ेगा आपका बीस हज़ार तक। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, मान लीजिए एक हज़ार और, और कब तक आपका मान लीजिए चालीस हज़ार तक। ठीक है, कितना चालीस हज़ार तक। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन कहता है कि he was give given two advance increment, यानी कि इनको दो एडवांस इंक्रीमेंट मिल चुका है। तो दो एडवांस इंक्रीमेंट मिल चुका है यानी ढाई सौ और ढाई सौ कितना हो गया भाई, इंक्रीमेंट के नाम पे कितना है, दो ढाई सौ ही तो है। इंक्रीमेंट के नाम पे कितना है आपका ढाई सौ, और दो मतलब जोड़ेंगे तो ढाई सौ प्लस ढाई सौ, ढाई सौ प्लस ढाई सौ यानी कितना हो गया पाँच सौ। यानी जब आप एक जुलाई, नीचे वाला पॉइंट अभी मत पढ़िएगा, ठीक है, एक जुलाई 2013 को जो आपकी सैलरी मिली होगी वो कितनी मिली होगी, दस हज़ार पाँच सौ मिली होगी। तो दस हज़ार पाँच सौ कैसे, दस हज़ार था, अरे ये लाइन भूल गए क्या, दो एडवांस इंक्रीमेंट आपको पहले से मिला है, तो ढाई सौ प्लस ढाई सौ कितना हो गया, पाँच सौ हो गया कि नहीं हो गया। और ये कब तक मिलेगा, एक साल तक, और साल कब खत्म होगा, तीस जून दो हज़ार चौदह को।
ठीक है बेटा, तीस जुलाई, सॉरी तीस जुलाई दो हज़ार, हम्म, तीस जून दो हज़ार चौदह। ठीक है, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या है भाई, अगला साल फिर निकालिए, एक जुलाई 2014, इस बार इंक्रीमेंट कितना होगा, ढाई सौ, यानी दस हज़ार पाँच सौ में ढाई सौ और जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, दस हज़ार सात सौ पचास, यही तो आएगा ना। और कब तक, तीस जून दो हज़ार पंद्रह। फिर एक जुलाई पंद्रह, और इसमें ढाई सौ और जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार। कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार। देखो ग्यारह हज़ार के बाद याद रखना कितना इंक्रीमेंट हो जाएगा, पाँच सौ इंक्रीमेंट हो जाएगा, याद रखिए रहना। ये कब तक सर, सोलह तक। अब फिर उसके बाद एक जुलाई 2016, इस बार इंक्रीमेंट कितना हो जाएगा अब, बारह हज़ार। इंक्रीमेंट कितना हो जाएगा, बारह हज़ार, क्योंकि सर ग्यारह, अच्छा पाँच सौ है, ग्यारह के बाद इंक्रीमेंट कितना बढ़ेगा, पाँच सौ, यानी ग्यारह पाँच सौ। और कब तक, एक जुलाई 2017 तक। और फिर एक जुलाई 2017 कब तक कितना बढ़ाएंगे इस बार, बारह हज़ार हो जाएगा। और कब तक, अठारह तक। फिर एक जुलाई अठारह कितना, बारह पाँच सौ है ना, और इसमें कितना आ गया, उन्नीस आ गया। फिर यहाँ पे क्या आ गया, उन्नीस, और इस बार कितना हो जाएगा, तेरह हज़ार हो जाएगा, है ना, कहाँ, बीस तक। फिर यहाँ क्या लिखेंगे आपका, बीस, एक जुलाई दो हज़ार बीस, और इस बार कितना हो जाएगा, तेरह पाँच सौ, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, दो हज़ार इक्कीस। फिर एक जुलाई दो हज़ार क्या हो जाएगा, इक्कीस, कितना, चौदह हज़ार हो जाएगा, पाँच सौ और जोड़ेंगे तो, है ना। और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, बाईस हो जाएगा, है ना। और अभी हमें बाईस तेईस का ही निकालना है, लेकिन अभी तेईस पे नहीं पहुँचे हैं हम, तो क्या करेंगे, एक जुलाई दो हज़ार बाईस, फिर तीस जून दो हज़ार तेईस, और इस, इस बार सैलरी कितनी मिलेगी इस बीच हमें, चौदह हज़ार पाँच सौ। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब लेकिन आपको डेट कब से चाहिए, आपको तो एक अप्रैल 2022 से चाहिए ना। तो ज़रा बताओ अप्रैल में आपको कितनी मिलेगी, यहाँ पे आप कहाँ तक पहुँचे थे, जून तक पहुँचे थे ना, तीस जून तक पहुँचे थे, यानी अप्रैल मई जून तीन महीना, तो तीन महीना आपको कितना मिलेगा, चौदह हज़ार, चौदह हज़ार गुणे तीन, तो बाकी चौदह हज़ार पाँच सौ कै महीना मिलेगा, नौ महीना। टोटल आपको बारह महीने निकालना था ना। बताइए सैलरी निकल गई कि नहीं निकल गई, सैलरी निकल गई कि नहीं निकल गई, निकल गई सर।
ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। अब यहाँ पर एक लाइन देखो ज़रा, कहता क्या है कि salary is a due on the first date of the next month. फिर कहता है कि salary is a due on the last of the every month. अब सर ये क्या कॉन्सेप्ट है? मतलब जो सैलरी है वो अगले महीने की पहली तारीख को मिलेगी और जो सैलरी है वो चालू महीने की आखिरी तारीख को मिलेगी। सर इसमें क्या कॉन्सेप्ट है? तो इसमें कल कितने बजे, तो इसमें क्या कॉन्सेप्ट है? इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि अगर एक महीने बाद सैलरी मिल रही है, मतलब उस महीने का तो नहीं लेंगे ना। जैसे मान लीजिए अगर जनवरी की सैलरी है तो जनवरी की सैलरी पहले के हिसाब से, मतलब पहले केस के हिसाब से हमें कब मिलेगी? जनवरी की सैलरी पहले केस के हिसाब से कब मिलेगी? सर एक फरवरी को मिलेगी। और इसमें क्या लिखा है? Salary is due last month, last of the every month, यानी जनवरी की जो सैलरी है वो कब मिलेगी? इस केस के हिसाब से एक इकतीस जनवरी को मिलेगी। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इन दोनों में कॉन्सेप्ट समझिए। First date of next month मतलब अगले महीने, और लास्ट ऑफ एवरी मंथ मतलब महीने का आखिरी में मिल जाएगा। तो सर इसमें क्या कोई परिवर्तन होगा? क्या इस सैलरी के कैलकुलेशन में कोई चेंजेस होगा? तो इसका आंसर है हाँ। जहां पे आप तीन लिखे हैं, जहां पे आप क्या लिखे हैं, तीन लिखे हैं, अगर आप पहले के हिसाब से चलेंगे तो आप यहाँ पे क्या लिख देंगे, चार लिख देंगे। यानी ये जो मैंने कैलकुलेशन आपकी की है वो लास्ट मंथ के हिसाब से की है। इसके हिसाब से की है, लास्ट मंथ के हिसाब से की है। और नेक्स्ट मंथ के हिसाब से करेंगे तो यहाँ पे चौदह हजार गुणे चार और यहाँ पे चौदह हजार पाँच सौ गुणे क्या, आठ। अरे आठ चार तभी तो बारह होगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बस इतना ही अंतर है, बस इससे ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। बात समझ में आ गई बेटा जी? कोई समस्या तो नहीं? नोट डाउन हो गया? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो अब हाँ, कैलकुलेशन करके आप अपना अमाउंट निकाल लीजिएगा। एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की क्लास का। लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है कि मिस्टर हर्ष या Harish get the net salary कितना है आपका, सत्तर हजार नेट सैलरी। फिर कहता है कि इसमें एनुअल डिडक्शन कितना है आपका, आठ हजार।
फिर कहता है employee contribution to recognise provident fund कितना था, आठ हज़ार। फिर कहता है दो ह-, दो हज़ार आपका प्रोफेशनल टैक्स है, तीन हज़ार आपका क्या है, आ, नहीं, टी डी एस आपका दो हज़ार है, प्रोफेशनल टैक्स आपका कितना है, आठ हज़ार है। और फिर कहता है employer made the recovery of three thousand related to the advance. मतलब क्या है कि क्या किया कि जो आपके एम्प्लॉय हैं इन्होंने कोई एडवांस ले रखा था और एम्प्लॉयर ने तीन हज़ार रुपया उसका क्या कर लिया, रिकवरी कर लिया। क्या कर लिया, उसका रिकवरी कर लिया। बात क्लियर हो गई बेटा इतना। आपसे क्वेश्चन कहता है कि आप इनका net taxable income find out करिए, आप इनका सैलरी क्या करिए, फाइंड आउट करिए। बात क्वेश्चन समझ में आई कि नहीं आई? तो अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। आपकी नेट सैलरी कितनी है भाई? सर हमारी नेट सैलरी है सत्तर हज़ार। भाई नेट सैलरी कितनी है, सत्तर हज़ार। अब जो जो डिडक्शन है वो क्या कर लिया जाए, माइनस कर लिया जाए। सबसे पहले डिडक्शन आपका क्या था, ईपीएफ नहीं आरपीएफ यानी रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। क्या बोला मैंने बेटा, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। सर ये रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड क्या होता है ये हम अगली क्लास में आपको बताएंगे, जब हम आपको प्रोविडेंट फंड के बारे में बताएंगे। ठीक है, नाम सुना है आप लोगों ने प्रोविडेंट फंड, सुना होगा ही होगा। ठीक है, अगर आपके घर में कोई भी व्यक्ति जॉब करते हैं तो उनसे पूछना प्रोविडेंट फंड क्या होता है, वो बहुत अच्छे से आपको बताएंगे। आप मुझसे जानने के लिए लास्ट अगली क्लास का इंतज़ार करिए। अगली क्लास में हम आपको provident fund and type of provident fund के बारे में क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद आपने क्या किया कि टीडीएस आपका कटा है, टीडीएस कितना है आपका दो हज़ार रुपया। और फिर उसके बाद आपका प्रोफेशनल टैक्स है वो भी आपने जमा किया है कितना, तीन हज़ार रुपया। और रिकवरी भी की गई है एम्प्लॉयर के द्वारा, कितना रुपया आपका आ, रिकवरी का, वो भी तीन हज़ार है। ठीक है, तो ये सब आपका क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो आठ दो दस पाँच पंद्रह, यानी पंद्रह हज़ार यहाँ से क्या किया जाएगा, माइनस किया जाएगा। तो आपका जो टैक्सेबल अमाउंट आएगा वो कितना आ जाएगा, पचपन हज़ार रुपया आ जाएगा। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हाँ, इस क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अरे सर इतना बड़ा क्वेश्चन आंसर इतना, हाँ भैया incometax यही है, incometax यही है, इससे ज़्यादा incometax नहीं है। आपको खूब बड़ा लंबा चौड़ा देगा, आंसर छोटा सा। <laughs> ठीक है, समझ में आ गया। चलिए फिर अब नेक्स्ट क्लास में हम प्रोविजन फंड के बारे में बात करेंगे, या एक पॉइंट और रह गया है जिसे हम कहते हैं आपका।
आ, ये दो पॉइंट रह गया है, item which are not taxable under the head of the salary, और एक पॉइंट ये है computation of the taxable salary. पहले ये दो पॉइंट डिस्कस करने के बाद फिर हम आपको प्रोविडेंट फंड के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताइएगा। आप अपना फीडबैक कमेंट के माध्यम से ज़रूर शेयर करिए। बाकी आप हमारी ऑफलाइन या ऑनलाइन कोर्सेज बाय करना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, अपनी अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलेंगे अगली क्लास में। जय भोलेनाथ।